फ्रेंड्स आपने देखा होगा आजकल बच्चों को मॉमो खाना बहुत जादा पसंद आता है किसी भी स्टेट फूड किसी भी मॉमो शोक पे देख लीजिए बच्चों के यंग्स्टर की तो जैसे की भीड़ सी लगी होती बिल्कुल मेला सा लग जाता है कुछ बच्चे तो मॉमो खाने की इतने जादा शोकीन होते हैं कि रोज मॉमो खाते हैं जबकि हम रोज जो बाहर से मॉमो खाते हैं वो मैदे से बने हुए होते हैं जो कि हमारी हेल्थ के लिए काफे नुकसान दे होते हैं तो चलिए, आज हम बहुत ज़्यादा हेल्दी आपको मॉमोज बनाना बताएंगे, आप इसे रोज खा सकते हैं, आपको किसी तरह का नुकसान नहीं पहुचने वाला है, इसको हम सूजी से तयार करेंगे, इसमें ठेर सारी सबजियां भरी होंगी, जो की हमारे लिए बहुत ह रेडी होंगे, हम चुटकियों में इतने टेस्टी और डिलिशेस मॉमोज बना के रेडी कलेंगे, और इसके साथ में इंस्टेंट चटनी भी आपको बनाना बताऊंगी, तो चलिए इसे बनाते देर ना करते हैं, हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बेक टू आश्या जी स्पेशल क चलिए तो सबसे पहले लेते हैं, सूजी तो यह मैंने डेड़ कप सूजी ले ली है, यह ना तो मोटी सूजी ना भारिक है, आप कोई भी सूजी ले सकते हैं, मोटी भी होगी तो भी चल जाएगी, बारिक होगी तब भी चल जागी, क्योंकि इसका हमें पौडर बनाना है, तो हम mixer grinder के jar में इसको पीसेंगे और इसका fine powder ready करेंगे जैसे कि आटा होता है बिल्कुल उसी तरीके से में पीस लेना आप जितनी बारी इसको पीस सकते हैं जितना बरीक कर सकते हैं आप उतना ही बरीक कर लिजेगा तो देखे मैंने इसको पीस के fine powder इसका ready कर लिया है और जितनी ज्यादा quantity में बनाना हो आप उतना ही ज्यादा सूजी का powder ready कर सकते हैं तो आप देखे इसमें पलटने के बाद हमें क्या करना इसका आटा लगाना जैसे कि हम रोटी के लिए आटा गुनते है ना ready करते है बिल्कुल उसी तरीके का आटा हमें गुनत के ready करना है अब इसका आटा गुनत के ready करते जाएंगे इसका जब आटा आटा गुनतेंगे ना तो आपको hard रखना है ना यह बहुत ज़्यादा गीला रखना है आपको normal soft इसको रखना है अब जैसे कि रोटी के लिए हम आटा लगाते हैं उतना ही soft आटा इसका हमें लगा के ready करना है क्यों इसी महनत करके आप घर में ready कर लीजिए और घर में उन्हें खिलाएं मैं आपको guarantee देती हूँ 101% आपके बच्चे बाहर जाके तो momo खाना बिल्कुल भूल जाने वाले हैं और आप इसी तरीके से उन्हें healthy momo खिला सकते हैं जो कि उन्हें किसी तरह का नुकसान भी नहीं प जाल दिया है इसे थोड़ा गरम हो जाने देती हूँ इसके बाद मैं कुछ इसमें सबजी एड करूंगी तो सबसे पहला तो मैं इसमें एड करूंगी लहसुन हरी मिच और अधरक इसे हमारे मोमोस का फ्लिवर बहुत अच्छा आता है लहसुन अधरक और हरी मिच आप जित मैंने छोटे-छोटे पीस कर लिए इसको मैं इसमें एड कर लेती हूँ आज लहसुन हरी मिच और अधरक को हमने हलका सा बून लिया अब यही पर हम इसमें सोयबिन की बड़ी एड करेंगे तो मैंने एक कप सोयबिन की बड़ी लिली थी पहले गरम पानी में डिप कर लिया था पांच मिट भिगोने के बाद उनको निचोड के मैंने निकाल लिया चोटे-चोटे पीसेज में काट लिया इसको हलका सा इसमें फ्राई कर लेते हैं जब यह फ्राई हो जाएंगे न त इसमें से हटा सकते हैं उससे कोई फर्मी पड़ेगा टेस्ट हमारे मुमोस का बहुत ही अच्छा तब भी आएगा और देखिए यह हलका सा बूना में बहुत जादा नहीं बूना है तो देखिए करीबनी से बूनते हुए में एक से देर मिनिट हो चुका है अब इसी स्टे गाजर ले ली थी तो मैंने दो मीडियम साइज की गाजर ली थी इसके में बहुत बारीक बारीक पीसेस कर लिया इसको मैंने इसमें एड कर लिया है इसमें हम जो भी सबजी डालेंगे ना सारी सबजी यह बहुत ही हैं आजर को मैंने पहले इसलिए डाल दिया क्योंकि जर थोड़ी सी पक जाएगी, इसी स्टेज पर हम इसमें डाल रहे हैं ये बंदगोबी, तो मैंने बहुत छोटे साइज की बंदगोबी ली थी, उसके मैंने बारीक बारीक पीस कर लिया, उसको भी मैंने इसमें एड़ कर लिया है, और इसको भी डालने के बार थोड़ा सा भ अब इक जो सब्जियां हलकी सी भून चुकी है इन में अभी भी काफी क्रंची नैस है और इसी स्टेज पर मैं इसमें नमक डाल रही हूं एक चोटी चमच मैंने नमक भरके डाल दिया है और मैं बाद में थोड़ टेस्ट करके देख लूगी नमकर कम होगा तो बाद में भी ह को डाल सकते हैं और एक चमची मैंने इसमें डार्क सोय सॉस एड़ कर लिया है अब देखिए सब्जियों का मिक्शर हमारे रेडी हो चुका इसमें खुश्बू भी बहुत अच्छी आ रही कैस की फ्लेम को कर देते हैं और इन सब्जियों के मिक्शर को थोड़ा ठंडा हो चटनी बनाना बताती हूं इसके लिए एक बाउल में मैंने दो चमच टमेटो सॉस ले लिया सबसे पहले तो अब इस टमेटो सॉस में हम एक से डेढ चमच रेड़ चिली सॉस डाल लेते हैं अगर रेड चिली सॉस आपके पास ना हो तो आप शेजवान सॉस भी इसमें आधी चमा्स, मैंने एक छोटी चमाची चिली टिन खीर, गड़ा सोय कर लिया आदे शितकर काकी च म FAKA आधा एंसे भी और ऊछोड़ा से में अध्रक स्थाइज तर्क भी तर्बम आदे लसन क सनी कर लिया, अधा टिन खीर कर लिया है होट टेस्टी है चटनी बनके रेडी होती है इस चटनी को आपने एक पर बना लिया तो आप किसी भी चिछ के साथ खा सकते हैं यह जटपट से तयार कर सकते हैं और इसे समोसे कचोड़ी के साथ भी खा सकते हैं क्योंकि यह उसके साथ भी बहुत टेस्टी लगने वाली है आटे को मसलते हुए हमने अच्छे से चिकना कर लिए हमने जैसे पूड़ी के लिए तोड़ते हैं तो छोटे साइज की पूड़ी होती है उतनी हमने लोई तोड़ लिए और एक पिठी लेके इसको हम बेल लेते हैं तो आप इसको पतला बेलिएगा मोटा आपको नहीं बेलना है आपको किनारियों से पहले पतला बेलते जाना है जिससे की 20 से ना यह ज़्यादा पतला हो जाए किनारी से पतला होए इस तरह से आपक जब आप इसे बेलें और चिपक रहो थोड़ा वो तो आप इसमें थोड़ा सा सूखांटा लगा लिए अब देखे यह मैंने जो है एक पूरी बेली आप इसमें मैं स्टफिंग डाले ती अच्छे से भर भर की डालेंगे इतनी डालेंगे कि स्टफिंग हमारी बहार ना निक अब देखे करीबन मैंने डेड़ चमच स्टफिंग इसमें डाली है और इसकी किनारियों पर हलका सा पानी लगा रही है जिससे कि हम इसको चिपकाएंगे ना कोई भी शेप देंगे तो बहुत अराम से आजएगी बहुत अराम से चिपक जाएगी अगर आप ऐसी चिपका मैं इसकी बहुत असान सी शेप इस वर बना रही हूं इसको देखे जैसे कि हम स्टार बनाते ना उस तरह से बना रहे हैं तो पहले तो हमने पहली किनारी से चिपका दिया इसको ऐसे लंबाई में फिर ये दूसरी दो साइड़े ना लंबी इनको आपस मिलेके चिपका दिय तो देखे ये स्टार शेप बन गई ना कितनी प्यारी बनी ये बहुत असानी से बन जाती है इसमें स्टफिंग भी ज़्यादा जाती है अब दूसरी पूड़ी भी मैंने स्टफिंग एक डेट चमट डाल दिया इसकी भी देखे बहुत सिंपल में आपको शेप बना के दि देखे इसको किनारे से चिपका दिया गुजिया जैसी बनगी अपके दो कोने है इन दोनों को हमें पकड़ लेना आपस में मॉमोस की कई तरी की शेप्स बनती है पहले मैंने वीडियो में कई शेप्स आपको बनानी बताई हूँ यह फिलहाल मैंने आपको दो शेप्स बता कम से कम 10-12 मिनेट तक हम इनको कवर करके स्टीम होने के लिए रख देते हैं मैंने मुमोज में तीसरे डिजाइन भी बना हुआ है जो कि मैंने पहले वीडियो में आपको बता हुआ यह भी बहुत आसानी से बन जाते देखने में भी बहुत सुन्दर लगते हैं इसलिए ज़् आटे कोबर कर लेते हैं और बारा मिनेट बाद तुपारा चेक करेंगे तो चलिए बारा मिनट हो चुके हैं बहुत अच्छी स्ट्रीम लग कि हैं और यह हमारे मोमोस बहुत अच्छीиком हो चुके हैं Verb को ऐके करके निकाल लेते हैं तो छनी में रखने से पहले मैं ने थोड़ी सी ओयल से ग्रिसिंग कर दी थी चनी τिर्वे मो मॉज हमारे बिल्कुल भी चिपके नहीं और गराम आप निकाल लेंगे न 15 पर यह नहीं चिपकते हैं बिल्कुल भी फर्क नहीं लगता है वही स्वाद आता है वैसे ही लगते है जबकि ये सूजी होती है मैंने अपने बच्शों को जब इस तरह से बनाके खिलाया तो उनको यकीनी नहीं हुआ कि इसे मैंने सूजी से रेडी करा है और बच्चोंने मेरे जिद भी करी कि जब भी आप बनाना ना सूजी के इसी तरीके के momos बनाना क्योंकि बच्चों को बहुत पसंद आए momos देखा आपने कितनी आसानी से ये healthy momos हमने बना के ready कर लियें जब भी आपकी family momos बनाने कहे तो आपको ये नहीं कहना पड़ेगा कि ये बहुत unhealthy होते हैं आप इस तरह से healthy version के momos बना के खिलाएए सभी को मज़ा आ जाने वाला सभी खुश हो जाएंगे इस तरह के momos खाके और चटनी भी ज़रूर बनाईगा इस तरह के वीडियो को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा चलिए मिलते नेक्स वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार